Hello everyone, I am Dr. Kanishka Kaushik. Welcome you all on Toppers Stop. So today we will discuss part 20 of current affair with MCQ. तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले जो आज हम डिस्कस करेंगे वो मिड डे मील स्कीम के बारे में है। हालांकि बहुत पुरानी स्कीम है बट अब दोबारा करंट अफेयर के अंदर है और वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ऐसी मील स्कीम है तो आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। तो देखिए गवर्नमेंट जो है उसने 11% इंक्रीज़ का है जो एनुअल सेंट्रल एलोकेशन हुआ करता था मिड डे मील स्कीम के अंदर, इस वजह से ये न्यूज़ के अंदर है। तो यहाँ पे बेसिकली जो ये चीज़ की गई है वो क्यों की गई थी, मतलब मिड डे मील स्कीम की स्टूडेंट्स का एनरोलमेंट, उनकी रिटेंशन और अटेंडेंस स्कूल में बढ़ सके, इस वजह से मिड डे मील स्कीम को बढ़ाया गया था। क्योंकि क्या देखा गया था कि जब बच्चे स्टूडेंट्स जो थे वो लंच के लिए अपने घर जाया करते थे तो वो वापस स्कूल्स में नहीं आ करते थे, जिसकी वजह से उनकी रिटेंशन, एनरोलमेंट और अटेंडेंस पे फ़र्क पड़ता था। तो इस वजह से ये एक न्यूट्रिशनल लेवल को इम्प्रूव करने के लिए चिल्ड्रंस के अंदर और उनकी रिटेंशन को बढ़ाने के लिए इस प्रोग्राम को शुरू किया गया था। ये जो प्रोग्राम था इसको national programme of nutritional support to primary education के जैसे लॉन्च किया गया था और ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर स्कीम थी 1995 के अंदर जो लॉन्च की गई थी। 2001 के अंदर जो एम डी एम एस था वो एक cooked mid mid day meal scheme बन गया था। मतलब 1995 से, से लेके 2001 तक सिर्फ खाना ऐसे प्रोवाइड किया जाता था, मतलब लाइक कि सीरियल ग्रेन्स और वो, और उसके बाद एक कुक्ड फॉर्म में उनको प्रेजेंट किया गया था। मिड डे मील स्कीम जो है वो बेसिकली फर्स्ट से एट्थ क्लास तक के स्टूडेंट्स को कवर करती है सभी गवर्नमेंट स्कूल्स में। ऐसे स्कूल जो कि गवर्नमेंट एडिड हो या फिर स्पेशल ट्रेनिंग सेंटर्स है या फिर जो मदरसाज होते हैं, मकताब्स होते हैं, उन सभी स्कूल्स में mid day meal scheme provide की जाती है। और एक चीज़ याद रखने कि ये सभी जो हैं सपोर्ट किए जाते हैं अंडर सर्व शिक्षा अभियान के अंदर जो ये स्कूल्स आते हैं। तो ये जो स्कीम है ये लार्जेस्ट स्कूल फीडिंग प्रोग्राम है वर्ल्ड के अंदर। ये वाले पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, सर्व शिक्षा अभियान के बारे में याद रखना है, कौन से जो इंस्टीट्यूशंस हैं उनके अंदर mid day meal scheme provide की जाती है वो आपको याद रखना है। और लास्ट पॉइंट जो आपको एग्जाम के लिए याद रखना है कि देखिए जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 की थी उसके अंडर जो मिड डे मील स्कीम है उसको कवर किया जाता है। Next news is about Asian Development, uh, Development Bank COVID nineteen active response and expenditure support programme that is CARES programme. तो अभी क्या हुआ है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो है और एशियन डेवलपमेंट बैंक है उन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया है जिसमें कि 1.5 बिलियन डॉलर का जो लोन है वो एशियन डेवलपमेंट बैंक इंडिया को देगा ताकि कोविड नाइन्टीन के इमीडिएट रिस्पॉन्स के लिए उसे सपोर्ट किया जा सके। तो ये जो साइन हुआ है लोन एग्रीमेंट वो एशियन डेवलपमेंट बैंक के भी अंडर हुआ है, जिसमें कि कोविड नाइन्टीन के लिए इन्होंने अपना एक नया प्रोग्राम शुरू किया था जिसके अंडर ये लोन दिया गया है। तो ये प्रोग्राम आपको याद रखना है, इसको नाम दिया गया है केयर्स प्रोग्राम का। केयर्स प्रोग्राम की फुल फॉर्म क्या है? Active response and expenditure support programme. तो ये बेसिकली क्या-क्या काम करेगा, देखिए सबसे पहले तो जो टेस्ट ट्रैक ट्रीटमेंट कैपेसिटी है ये बढ़ेगी, सोशल प्रोटेक्शन जो है पुअर की वो बढ़ेगी, जो वनरेबल पॉपुलेशन है या फिर जो वीमेंस है, डिसएडवांटेज ग्रुप है, तो 800 मिलियन तक जो ऐसे पीपल हैं जो इस कैटेगरी के अंदर आते हैं उन्हें नेक्स्ट थ्री मंथ्स तक सपोर्ट किया जाएगा। यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपको अपने एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से और याद रखनी है वो ये है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक जो है उसको 1966 में बनाया गया था और ये बेसिकली 68 मेंबर्स के थ्रू ओन किया जाता है, मतलब इसके अंदर 68 मेंबर कंट्रीज है, जिसमें से 49 कंट्रीज जो है वो सिर्फ एशिया के अंदर से आती है और बाकी की कंट्रीज स्पेसिफिक रीजन से आती है। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो मनीला फिलीपींस के अंदर है। तो ये वाले सारे पॉइंट्स जो आपको एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से याद रखने हैं। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं वर्ल्ड मिलिट्री स्पेंडिंग के ऊपर। तो अभी एक रिपोर्ट आ गई है 2019 की, तो Stockholm International Peace Research Institute, जिसको हम सिप्री के नाम से भी जानते हैं, ये एक स्वीडिश थिंक टैंक है जिसने ये एनुअल रिपोर्ट रिलीज की है, जिसको टाइटल दिया गया है trends in world military expenditure 2019। तो एक चीज़ तो आपको याद रखनी है कि जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर के लिए रिपोर्ट निकालता है वो किसके थ्रू निकाली जाती है, तो Stockholm International Peace Research Institute के थ्रू। ये कहाँ का थिंक टैंक है, ये स्वीडिश थिंक टैंक है। दूसरी चीज़ की ये रिपोर्ट जो है ये कितनी बार निकलती है, तो ये साल में एक बार निकलती है। और जो अब की बार टाइटल दिया गया है इस रिपोर्ट को वो है trends in world military expenditure 2019। तो यहाँ पे जो डाटा है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से। तो यहाँ पे एक आ गया है कि जो ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर है वो dollar one thousand nine hundred sixteen sorry seventeen billion तक बढ़ा है 2019 के अंदर। तो अगर हम इसको एक परसेंटेज फॉर्म में बताऊं मैं आपको, तो 2018 के कंपैरिजन में 3.6 परसेंटेज जो है वो ग्रोथ हुई है मिलिट्री एक्सपेंडिचर के अंदर। ये वाला जो परसेंटेज फॉर्म है आपको याद रखना है। फिर 2019 के अंदर जो टॉप फाइव लार्जेस्ट स्पेंडर्स हैं उसमें आपके बाद इंडिया का भी नाम है, तो इस वजह से ये वाला जो एक सीरियल नंबर है कि कौन कौन सी कंट्रीज किस कौन से नंबर पे है, ये आपको याद रखना है। तो यहाँ पे जो बिलियंस में दे रखा है नंबर की कितनी स्पेंडिंग करी है, ये याद नहीं रखना है, आपको कंट्रीज़ का ऑर्डर याद करना है। तो सबसे ज़्यादा मोस्ट ऑब्वियस की जो यूएस है उसने स्पेंडिंग की है, उसके बाद यूएस का राइवल कौन है, चाइना, तो चाइना ने किया है। अब चाइना को कैसे टैकल किया जा सकता है, इंडिया के थ्रू किया जा सकता है, तो इंडिया आ गई। अब यूएस जो है उसका दुश्मन एक कंट्री कौन सा आ गया, रशिया आ गया, और फिर कौन सा आ गया, सऊदी अरेबिया आ गया। तो इस तरीके से आप याद करेंगे कि यूएस ने स्पेंडिंग की, यूएस को देख के चाइना ने की, चाइना को टैकल करने के लिए इंडिया ने की, रशिया जो है वो फिर पीछे नहीं रहता, फिर रशिया आ गया, एंड then एक गल्फ कंट्री आ गई दैट इज सऊदी अरेबिया, जो कि 62% ऑफ ग्लोबल एक्सपेंडिचर मिलिट्री के ऊपर करते हैं। ये वाली चीज़ भी आपको याद रखनी है। तो इंडिया और जो चाइना है वो अमंग टॉप थ्री स्पेंडर्स में आ चुके हैं। और आप देखिए कि जो फिफ्थ नंबर पे सऊदी अरेबिया इस बार है वो 2018 के अंदर थर्ड पोजीशन पे था, तो इसने आपके बार मिलिट्री स्पेंडिंग कम की है।
और अगर हम इंडिया का एक ग्रोस डाटा देखते हैं तो 71.1 बिलियन डॉलर्स जो हैं वो इंडिया ने डिफेंस के ऊपर खर्च किए हैं 2019 के अंदर। ये वाला डाटा आपको याद नहीं रखना है, आपको ये याद रखना है कि स्पेंडिंग मिलिट्री के ऊपर जीडीपी की कितनी हुई है, तो 2.4% जो स्पेंडिंग है जीडीपी की वो हुई है मिलिट्री के ऊपर 2019 के अंदर, जो कि 6.8% ज़्यादा है 2018 के कंपैरिजन में। वहीं पे जो इंडिया का जो मिलिट्री एक्सपेंडिचर है वो 259%, 259% ग्रो हुआ है 30 इयर्स के बीच में, 1990 से लेकर 2019 के बीच में। और 37% ये जो मतलब कि इंक्रीज हुआ है वो सिर्फ एक डेकेड के अंदर हुआ है, जो कि 10 साल का 2010 से लेकर 2019 के अंदर। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो, अ, 2010 के अंदर 2.7% ऑफ जीडीपी जो थी वो खर्च की जाती थी, बट अब 2.4% ऑफ जीडीपी 2019 के अंदर स्पेंड की जाती है। Next news is about new list of names of tropical cyclone over North Indian Ocean. तो यहाँ पे जो इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट है उन्होंने एक न्यू लिस्ट ऑफ नेम्स जो है वो रिलीज किया ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के लिए ओवर नॉर्थ इंडियन ओशियन। यहाँ पे बे ऑफ बंगाल और अरेबियन सी दोनों में ही अगर किसी भी तरीके के साइक्लोन्स आते हैं उसके ऊपर नेमिंग की जाएगी। तो यहाँ पे 169 नेम्स जो हैं वो सभी कंट्रीज़ ने दिए हैं, जिसमें से 13 नेम्स जो हैं वो इंडिया से गए हैं। तो आपको ये जो 13 नेम्स हैं ये याद रखने हैं कि इंडिया से भी पूछा जा सकता है कि इंडिया ने कौन सा नेम सजेस्ट किया है। तो यहाँ पे गति, तेज, आग, नीर, व्योम, झर, जलादि, ये सारे जो नाम हैं ये सारे इंडिया की तरफ से आए हैं। उसके बाद आपको ये याद रखना है कि जो करंट लिस्ट है जिसमें से 13 नेम्स जो हैं वो 13 मेंबर कंट्रीज़ के थ्रू दिए जाते हैं of regional specialised meteorological centres. तो ये बेसिकली क्या है, वो कंट्रीज़ है रीजनल स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर्स की जो अरेबियन सी और या फिर जो बे ऑफ बंगाल है उसमें कोई भी इस तरीके का साइक्लोनिक कंडीशन आती है तो वो नाम सजेस्ट करते हैं और ये ईच कंट्री को हर बार मौका दिया जाता है। तो यहाँ पे बांग्लादेश है जो कि रीजन स्पेशलाइज्ड मेट्रोलॉजिकल सेंटर के अंदर आती है, फिर ईरान हो गया, मालदीव्स हो गया, म्यांमार है, Oman, Pakistan, Qatar, Saudi Arabia, Sri Lanka, Thailand, UAE and Yemen. तो ये वाली जो कंट्रीज़ है ये आपको नाम याद रखने हैं, आपसे डायरेक्टली जो है ऑप्शंस दे दिए जाएंगे और कंट्री का नाम पूछ लिया जाएगा कि कौन सी country regional specialised meteorological centre के अंदर आती है या नहीं आती है। ये वाले पॉइंट आपको याद रखने हैं। इसके बाद जो है एक बस पॉइंट आपको इसमें से याद रखना है, ये बस मैंने एक्स्ट्रा कंटेंट इसलिए डाला है कि अगर किसी स्टूडेंट को ज़रूरत है तो। तो यहाँ पे जो लास्ट नेम एम्फान जो था वो प्रीवियस लिस्ट का जो यूज़ किया गया था वो भी इस तरीके से निसर्गा जो था बांग्लादेश के थ्रू दिया गया था, गति भी इंडिया के थ्रू ही पिछली बार भी दिया गया था और निवार जो था वो ईरान के थ्रू दिया गया था। Next is about Petersburg climate dialogue 11। तो ये अभी वर्चुअली मीटिंग हुई है, तो ये फर्स्ट वर्चुअल क्लाइमेट डायलॉग है इस तरीके का, तो एग्जाम प्रोस्पेक्टिव से और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो ये पीटर्सबर्ग क्लाइमेट डायलॉग जो है ये इलेवेंथ सेशन था उसका, जिसको कि जर्मनी के थ्रू होस्ट किया जा रहा है सिंस टू थाउजेंड टेन।
टेन। तो यहाँ पे आपको याद रखना है कि 2010 से इसको होस्ट किया जा रहा है और हर बार जर्मनी ही करता है। तो यहाँ पे यूपीएससी आपको कंफ्यूज करने के लिए किसी और कंट्री का नाम दे सकता है। ये कह देगा कि 2010 में जर्मनी ने किया था, अब कोई और कंट्री करने वाली है। तो आपको याद रखना है कि सिर्फ जर्मनी ही इसको होस्ट करता है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है कि हाई लेवल पॉलिटिकल डिस्कशन होता है इंटरनेशनल और नेशनल क्लाइमेट नेगोशिएशन से रिलेटेड और किस तरीके से क्लाइमेट एक्शन को एडवांस किया जा सकता है। तो यहाँ पे जो डायलॉग होता है उसमें पार्टिसिपेशन होता है मिनिस्ट्रीज़ के थ्रू, जो कि अबाउट थर्टी कंट्रीज से पार्टिसिपेट करती हैं। तो चलिए अब तक हमने लेक्चर को डिस्कस कर लिया। जो न्यू स्टूडेंट फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं, मैं उन्हें बता दूं कि इसका जो PDF है वो आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाएगा, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। और अब हम क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। तो मैंने कल की लास्ट वीडियो में आपको एक टफेस्ट क्वेश्चन है ये, मतलब कि लग रहा है कि छोटा सा क्वेश्चन है बट ये टफेस्ट कैटेगरी के क्वेश्चंस के अंदर आता है। तो ये ब्लू स्काई रिसर्च के बारे में मैंने आपसे पूछा था कि ये न्यूज़ में समटाइम्स देखने को मिलता है, तो ये क्या है। तो इसमें ए ऑप्शन था research on solar geo engineering for reducing heat trapping clouds. Second option था इसमें deep oceanic study on polymetallic nodule. C जो था scientific research without a clear goal and D is none of the above. तो देखिए ये बहुत मुश्किल था क्वेश्चन और मेरे को भी बहुत मुश्किल से इसका कंटेंट मिला था। तो सबसे पहले तो मैं कॉन्ग्रेचुलेशन कर दूं अमृतेश को। अमृतेश वेरी गुड, आपने इतने टफ क्वेश्चन को भी अटैम्प्ट किया है। आई होप आप अपनी ऐसी ही तैयारी करते रहेंगे, Toppers Stop के साथ कंसिस्टेंट रहेंगे और जल्दी से जल्दी अपने एम को अचीव करेंगे। तो जिन स्टूडेंट्स ने इसको अटैम्प्ट नहीं किया था क्योंकि थोड़ा ये टफ साइड में है, मैं उनको बता दूं कि जो ब्लू स्काई रिसर्च है वो बेसिकली एक साइंटिफिक रिसर्च है जिसको कि एक विदाउट क्लियर गोल किया जा रहा है। तो थोड़ा सा इस वजह से ये अटपटा भी था क्वेश्चन। तो सी ऑप्शन इसका करेक्ट है। एक्सप्लेनेशन इसकी मुश्किल से मिली थी तो मैंने एज इट इज़ वो क्लिप यहाँ पे डाल दिया आपको दिखाने के लिए। तो यहाँ पे बेसिकली क्या है कि ये डोमेन्स जो है, मतलब कि रियल वर्ल्ड की जो एप्लीकेशंस बनाई जाती हैं, तो उसमें ये कहा गया है कि ये इमीडिएटली अपीयर नहीं होती है लोगों को, तो इस वजह से इसको डिफाइन किया जा सकता है इस रिसर्च प्रोजेक्ट को research without a clear goal, क्योंकि गोल अभी सामने नहीं है, या फिर इसको क्यूरोसिटी ड्राइवन साइंस भी कहते हैं। तो ये जो क्यूरोसिटी ड्राइवन साइंस है ये भी आपको अपने दिमाग में रखना है, क्योंकि आपसे ये ऑप्शन में ना देके ये भी दिया जा सकता है। तो ये वाली चीज़ आपको याद रखनी है। आज के क्वेश्चन पे आते हैं। तो with reference to our report Trends in World Military Expenditure 2019, consider the following statement. First statement है it was released by International Atomic Energy Agency and second statement है आपके सामने कि इंडिया और जो चाइना है वो अमंग द टॉप थ्री स्पेंडर्स हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन है आपके सामने A one only, B two only, C both one and two, D neither one no two. तो एक बार मैं आपको क्वेश्चन और दिखा देती हूँ, वीडियो को पोस्ट करके एक बार क्वेश्चन को देख लीजिए। ओके डन, एक बार मैं आपको ऑप्शंस भी दोबारा दिखा देती हूँ।
Okay done. तो देखिए बी ऑप्शन जो है वो यहाँ पे सही है क्योंकि फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो गलत है, ये सिप्री के थ्रू किया जाता है, ये इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के थ्रू नहीं किया जाता है। Next question is with reference to mid day meal scheme consider the following statement. First statement it it is the largest school feeding programme in world and second is the mid day meal scheme is covered by national food security act 2013। तो ये दोनों स्टेटमेंट आपके सामने है। ऑप्शंस मैं आपको दिखा देती हूँ, A one only, B two only, C both one and two, D neither one no two. तो एक बार ये लीजिए क्वेश्चन दोबारा देखें। ओके डन। तो देखिए ये ऑप्शंस आप देख लीजिए। ओके, तो ठीक है, तो C option is correct, both one and two is answer क्योंकि दोनों ही स्टेटमेंट सही है। Next question is with reference to tropical cyclones consider the following statement. तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट है the Indian meteorological department release a new list of names of tropical cyclone over North Indian Ocean including Bay of Bengal and Arabian Sea. And second statement is the IMD being one of the six regional specialized meteorological center in the world to provide tropical cyclones and storm surge advisory finalize the new list of 169 names. तो इसमें कहा गया है कि इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट जो है उसने एक नई लिस्ट ऑफ नेम निकाली है अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल दोनों के लिए। और दूसरा ये कहा गया है कि जो आईएमडी है वो six regional specialised meteorological centres के अंदर आता है वर्ल्ड के, जो कि ट्रॉपिकल साइक्लोन्स के लिए नाम निकालता है। तो आपके पास ऑप्शंस हैं A one only, B two only, C both one and two, D neither one no two. एक बार मैं क्वेश्चन और दिखा देती हूँ आपको। ओके, अब ये देखिए, ठीक है, तो C option is correct, both one and two statement is correct because कि आईएमडी ने तभी नाम रिलीज़ किया है जब वो रीजनल स्पेशलाइज सेंटर्स के अंडर आती है। तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही है। Next question is COVID nineteen active response and expenditure support programme CARES programme is an initiative of A is Asian Development Bank, B World Bank, C New Development Bank and D none of the above. तो एक बार क्वेश्चन और देख लीजिए। ओके डन। तो देखिए यहाँ पे जो ए ऑप्शन है एशियन डेवलपमेंट बैंक, वो बिल्कुल सही स्टेटमेंट क्योंकि केयर्स प्रोग्राम इस कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में सपोर्ट करने के लिए दिया गया है। अब जो क्वेश्चन है आपका आज के लिए जो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है वो ये है कि who among the following famed Indian painter was behind the works like Damayanti talking to a swan, Shakuntala looking for Dushyant, Neeredi adorning her hair and Shantanu and Matsyagandha. तो ये वाले जो हैं ये पेंटिंग्स हैं, इनके पीछे बताना है कि कौन सा पेंटर है मेनली फेमस। फर्स्ट है राजा रवि वर्मा, सेकंड है नंदलाल बोस, सी है अमृता शेरगिल और डी है जामिनी रॉय। तो एक बार मैं दोबारा क्वेश्चन आपको दिखा देती हूँ, ये आपके सामने ऑप्शन है, तो कमेंट सेक्शन में इनको ज़रूर आंसर कीजिएगा। फर्स्ट टाइम वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much.